भारत के राश्ट्रपती पद के लिए होने वाले चुनावों को लेकर तस्वीर लगभग साफ हो चुकी है लेकिन इस चुनाव में सर्वसम्मती बनाने को लेकर जिस किस्म की बहसे हुई उसे देखकर ऐसा लगा कि भारत में राश्ट्रपती चुनाव की तिहास को जाने वगेर ही ये बातें कही जा रही है या फिर उन्हें जानबूज कर नजर अंदास किया जा रहा है भारत के पंद्रवे राश्ट्रपती चुनाव में बिहार के राज्यपाल, रामनात कोविंद और लोकसभा की पूर्व अध्यक्ष मीरा कुमार आमने सामने है आगडों को देखते हुए ऐसी उम्मीद की जा रही है कि सरकार के उम्मिदवार कोविंद भारत के अगले राश्ट्रपती होंगे ज्यादतर जानकारों का कहना था कि इस चुनावी मुकाबले में कोई दम नहीं है और इसे टाल देना चाहिए था अनुभवी नेताओं तक के बयानों में भी यही भाव थे लेकिन वे इस बात को भूल गए कि फकरुद्दीन अली एहमत की मृत्यू के बाद 1977 में हुए सातवे राष्टपती चुनाव को छोड़कर अभी तक के सारे चुनावों में मद्दान के जरिये परिणाम आया है उस चुनाव में नीलम संजीव रेड़ी निर्विरोध जीत गए क्योंकि बाकी 35 लोगों की उमिद्वारी रध हो गई थी 1979 के चुनाव में तो ततकालीन प्रधान मंत्री इंद्रा गांधी ने अपनी ही पाटी के उमिद्वार नीलम संजीव रेड़ी के खिलाफ वीवी गिरी को अपना समर्थन दिया था और गिरी एक कड़े मुकाबले में जीतने में कामियाब हुए थे यहां तक कि 1967 में जाकिर हुसैन विपक्ष के उमिद्वार कोटा सुबबा राओ से सिर्फ एक लाग से कुछ ज्यादा मतों से जीत पाए थे 1997 में किया नरायनन के खिलाफ पूर्व चुनाव आयुक्त टीन सेशन लड़े 2002 में एपीजे अब्दुल कलाम के खिलाफ वामपंथी पाठियों ने स्वतंत्रता सिनानी और आजाद हिंद फौच की नेता लक्ष्मी सहगल को खड़ा किया था 2007 में प्रतिभा पाठिल ने मुकाबला करने के लिए पूर्व उपराष्टपती भैरो सिंग्स शेखावत मैदान में थे ऐसे में ये कहना कि जो जीत सकता है उसे ही सब समर्थन करे वो इस इतिहास और लोगतंत्र की भावना दोनों के खिलाफ है बिरो रिपोर्ट गोन्यूस